हिसार के आदमपुर उपचुनाव में अब अखाड़ा सज गया है। मुख्य पार्टियों के उम्मीदवार सामने आ चुके हैं और अब रणनीति और पब्लिक में पैठ बनाने की बारी है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक वीरेंद्र सोनी जी हैं। सोनी साहब, अखाड़ा सज गया है। पहले तो ये लोगों को होता था कौन उम्मीदवार किस पार्टी से आता है, अखाड़ा सज गया है। अब आप क्या देखते हैं? सबसे पहले तो बात दल बदल की है। जो चार उम्मीदवार है अधिकृत पार्टियों के, इनमें दो ऐसे हैं जिन्होंने दल बदले हैं, तो दल बदलने से क्या दिल तो नहीं बदल जाएंगे?
देखिए, यह आदमपुर की स्थिति है वही बड़ी विचित्र है और यहाँ दल बदलुओं को पार्टियों ने टिकट दिया है। सभी पार्टियों ने मुख्यतः दल बदलुओं को ही गले लगाया है। देखिए, जो अपने मूल कैडर है उसको छोड़कर और जो दल बदलू हैं, जो अवसरवाद में संभावना तलाशी जा रही है, इसका एक तरह से राजनीति में जो हम सुचिता की बात करते हैं तो उस पर निरंतर एक चोट है। चाहे भारतीय जनता पार्टी हो विद ए डिफरेंस की बात करती है तो भारतीय जनता पार्टी में अभी आप कुलदीप बिश्नोई के जो पहले ट्वीट्स हैं या उन्होंने जो पहले बाइट्स दिए हैं उनको देख के बड़े हास्यास्पद स्थिति बनती है और लोग इस बात का मजाक भी उड़ा रहे हैं। देखिए, कुलदीप बिश्नोई और भव्य बिश्नोई जो भारतीय जनता पार्टी में अपनी धारणाएं, अपना विचार व्यक्त करते रहे हैं, अब उन विचारों को कैसे बदल रहे हैं, ये एक अवसरवाद की निशानी है। लेकिन इसमें भारतीय जनता पार्टी को अकेले क्यों दोष दें? देखो, जयप्रकाश भी हों, वो जयप्रकाश पहले निर्दलीय भी रहे, बाद में हालांकि उनकी जो राजनीतिक शुरुआत हुई है वो लोकदल से हुई है और बदलते रहे हैं, वो भी दल बदलते रहे हैं। और इसलिए जो अब कुडाराम सरपंच है उनको अगर नंबरदार जी को टिकट नहीं दिया कांग्रेस ने तो वो इनेलो के बन गए और आम आदमी पार्टी के भी सतेंद्र सिंह देख लिए भारतीय जनता पार्टी से हैं। तो कुल मिला के ये देखा जाए कि राजनीति की एक नवीनतम जो है स्थिति है और इससे एक राजनीतिक दलों के प्रति जो विश्वास बनना चाहिए था वो नहीं बनता। उसमें भारतीय जनता पार्टी भी छूतित नहीं है। हालांकि ये माना जाता था कि भारतीय जनता पार्टी से ऐसी अपेक्षा नहीं की जाती, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस हो या अन्य दल हो, उनमें कोई अंतर नहीं है। भारतीय जनता पार्टी भी विद डिफरेंस की बात जो करती है वो सिर्फ कागजों में, वो सिर्फ भाषणों में ही करती है।
सोनी जी, इत्तेफाक की बात है, जब उपचुनाव हो रहा है, तीन साल पूरे हो गए, bjpjjp गठबंधन सरकार 2019 में अक्टूबर में बनी थी और ये अक्टूबर चला है 2022, तीन साल हो गए इस सरकार की भी परीक्षा है। जब बीजेपी ने अपना कैंडिडेट अनाउंस किया भव्य बिश्नोई को, तो जजपा की तरफ से ये नाराजगी थी कि हमसे सलाह नहीं लेगी, हम अलायंस के पार्टनर हैं। और ये दूसरी शिकायत थी कि उस इलाके में जहां उपचुनाव हो रहा है हमारे नेताओं की फोटो तक नहीं लगी। तो हालांकि अब एक दो दिन से लग रहा है कि जजपा के नेता पार्टी ये कह रही है कि हमारे गठबंधन का उम्मीदवार है, लेकिन जो मनमुटाव हुआ इस दौरान कि सलाह ना लेना, उनके जजपा के नेताओं को तवज्जो ना देना प्रचार सामग्री में, आपको लगता है मन मुटाव खत्म हो जाएगा या कुछ नुकसान हो सकता है इसका?
देखो, बात जो है चित्र की नहीं चरित्र की होनी चाहिए। अगर चित्र नहीं लगे तो ये कोई बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है। अगर देखिए आप न्यूनतम साझा कार्यक्रम की बात कीजिए ना, भाई यदि दोनों दल सत्ता में बाद में शामिल हुए हैं तो इन्होंने न्यूनतम साझा कार्यक्रम के लिए क्या प्रयास किए? अभी तक तो इनका न्यूनतम साझा कार्यक्रम ही नहीं बना, उसको लागू करने की बात तो दूर है। anil vij की अध्यक्षता में कमेटी बनी थी, एक ही बैठक हुई, उसकी अलग कोई बैठक ही नहीं हुई। तो चित्र की बजाय जरा इनका राजनीतिक चरित्र देखिए। और देखिए जहां तक ये बात है, ये देखिए दोनों की मजबूरी है। जननायक जनता पार्टी भी भारतीय जनता पार्टी के साथ सत्ता में भागीदार बनी रहेगी, क्योंकि उन्होंने भी सत्ता सुख भोगना है। और ये दोनों दल एक दूसरे के पूरक हैं। अभी नहीं लगता कि दोनों दल अपने से अलग होंगे। और एक और देखिए विचित्र स्थिति है कि 2019 में लोकसभा का चुनाव इन जिन तीन उम्मीदवारों ने एक दूसरे के विरुद्ध लड़ा था, अब वो एक साथ ही एक मंच पर दिखाई देंगे। चाहे दुष्यंत गौतम देख ली, या सॉरी dushyant chautala हो, चाहे उसके अंदर अब भव्य बिश्नोई देखें, चाहे ब्रजेंद्र सिंह देखें, तो तीनों ये लोकसभा चुनाव में प्रत्याशी थे, अलग अलग दलों के प्रत्याशी थे। अब ये तीनों एक ही दल भारतीय जनता पार्टी में जो है भव्य बिश्नोई के लिए वोट मांगेंगे। तो ये एक राजनीतिक अवसरवाद है और मतदाताओं में भी इस बात का एक मैसेज जाता है कि राजनीतिक दलों का चरित्र, चाहे कोई भी दल हो, सभी का चरित्र एक जैसा है। कोई चाहे कोई भाषणों में अपना जो दावा करती है, कोई वैसे दावा करता है, लेकिन सबका राजनीतिक मूलतः एक जैसा ही है, उसमें कोई अंतर नहीं है। और ये मुझे ये लगता है कि जननायक जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी में गठबंधन बना रहेगा, दो के दोनों की मजबूरी है। और इस समय ना सत्ता सुख से जननायक जनता पार्टी वंचित होना चाहेगी और भारतीय जनता पार्टी भी एक एनडीए के अलायंस के नाते जननायक जनता पार्टी को खोना नहीं चाहेगी।
सुनिए जी, आप कह रहे विचित्र स्थिति बन गई उपचुनाव की आदमपुर में। विचित्र स्थिति तो मेरे ख्याल इस वजह से भी है कि कांग्रेस पर सारी नजरें हैं, कांग्रेस ब्रेक थ्रू की तलाश में है, कांग्रेस एक विकेट गिराना चाह रही है। हालांकि ये सीट कांग्रेस के पास थी, कुलदीप बिश्नोई कांग्रेस से बीजेपी में आए और बीजेपी से अब लड़ रहे हैं। कांग्रेस की स्थिति है कि जो कुरड़ राम की बात हो रही है, वो कांग्रेस का टिकट चाह रहे थे, उनको नहीं मिला तो वो दूसरी पार्टी इनेलो से आ गए। और जेपी के साथ ही दिक्कत आ रही है कि वो बाहरी कैंडिडेट है और समय के साथ चीजें बदलनी भी चाहिए, लेकिन शायद विकल्प नहीं था कांग्रेस के पास। कांग्रेस की स्थिति पर क्या कहेंगे?
देखिए सभी दल इसमें मझधार में फंसे हुए हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी के भव्य बिश्नोई देखें तो उनका आदमपुर में जो लोकसभा चुनाव वो लड़े थे 2019 में, तो वहाँ भी उनकी स्थिति कोई बहुत अधिक अच्छी नहीं रही थी। तो इस बात से ये लगता है कि कुलदीप बिश्नोई का भी कोई व्यक्तिगत लगाव आदमपुर से इतना अधिक नहीं रहा। वो जब लोकसभा चुनाव भव्य बिश्नोई हार गए थे तो उन्होंने कहा था कि आदमपुर के लोगों ने जो मुझे पीड़ा दी है, उन्होंने वहाँ क्षमा याचना भी की थी। और जयप्रकाश भी एक बाहरी प्रत्याशी है, उन्होंने हालांकि एक बार विधानसभा का चुनाव लड़ा है, लेकिन उनका भी आदमपुर से कोई विशेष लगाव नहीं रहा। तो इसलिए कांग्रेस को वहाँ एक मजबूरी में जातीय समीकरण जो है वो प्रभावी रहने वाला है। देखिए तीनों जो तीन दल हैं मुख्यतः उन्होंने जाट प्रत्याशी उतारे हैं और भारतीय जनता पार्टी का बिश्नोई प्रत्याशी है, तो इसलिए माना जाए कि जो है मतों का विभाजन भी होगा। लेकिन इस बात को हम स्वीकार कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी का अभी एज तो है, लेकिन इतनी आसानी से जीत मिलने वाली नहीं है। जयप्रकाश भी एक मजे हुए खिलाड़ी हैं और वहाँ लोग एक विकल्प के रूप में जो कुलदीप बिश्नोई के विरोधी मत होंगे वो निश्चित रूप से कांग्रेस को पड़ेंगे। और ये मुख्यतः मुकाबला जो है कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच रहेगा।
हालांकि आम आदमी भी जरूर प्रयास करेगी और नेशनल लोकदल के लिए तो खोने के लिए कुछ है ही नहीं, और नेशनल लोकदल ने को उम्मीदवार मिल जाना ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है।
सोनी जी, आगे चुनाव है, हालांकि पंचायत चुनाव तो अब भी चल रहे हैं और कई चरणों में शायद आदमपुर उपचुनाव के बाद ही पंचायत तीसरा फेज आ सकता है। चुनावी मौसम शुरू हो गए हैं, लोकसभा के चुनाव है, विधानसभा के चुनाव है। bjpjjp गठबंधन जिनको आगे एक चुनाव की श्रृंखला का सामना करना है और गठबंधन को मजबूत दिखाना है, bjpjjp गठबंधन के लिए सीट जीतना जरूरी है और कांग्रेस जो ब्रेक थ्रू की तलाश में है उनके लिए भी जरूरी है। कुछ ऐसे हालात चुनावी घमासान में, चुनावी राजनीति में बहुत कुछ होता है, कहीं हालात की समीक्षा करके कुछ दल फिक्सिंग भी कर सकते हैं।
नहीं, देखिए, फिक्सिंग की बात तो अभी ऐसा नहीं आसार लगते। चाहे हम बड़ौदा का उपचुनाव देखें तो वहाँ जो है भूपेंद्र हुड्डा का प्रत्याशी कांग्रेस का प्रत्याशी जीता, क्योंकि पहले सीट उन्हीं के पास थी, उन्होंने इस सीट को बरकरार रखा। और इस तरह ऐलनाबाद में इंडियन नेशनल लोकदल के अभय chautala ने अपना जो वर्चस्व है कायम रखा। तो अब मुख्यतः ऐसा लगता है कि उपचुनाव वैसे हालांकि सत्तारूढ़ दल ही जीतते हैं और इस समय भारतीय जनता पार्टी को हम एज की श्रेणी में मान सकते हैं, लेकिन इतना मुकाबला सरल नहीं है जितना कि भारतीय जनता पार्टी के नेता आकलन कर रहे हैं। कुलदीप बिश्नोई का भी कोई वहाँ संपर्क नहीं रहा और भारतीय जनता पार्टी के लिए भी लोग प्रश्न करेंगे, कुलदीप बिश्नोई के लिए भी प्रश्न करेंगे, क्योंकि दोनों एक दूसरे के दुर्विरोधी रहे हैं। अब अब स्थिति बदल गई है तो ऐसे में उनको असहज स्थिति का सामना तो करना ही पड़ेगा। लेकिन कांग्रेस के अपना ये जरूर दिखाना चाहेगी कि अगर मुख्य विपक्षी दल अगर यदि आज है तो वो कांग्रेस ही है और मुख्यतः लोग कांग्रेस को ही विकल्प के रूप में देखते हैं। ये कांग्रेस को सिद्ध करना है।
वोटर्स के नजरिए से देखें, चूंकि आप विश्लेषक हैं, वोटर्स के नजरिए से देखें तो वोटर्स का नजरिया क्या हो सकता है, थोड़ा उसके करीब पहुंचे आप।
देखिए, मतदाताओं की दृष्टि से देखा जाए तो काफ़ी समय के बाद आदमपुर को ये अवसर मिला है कि सत्ता में भागीदारी का, क्योंकि विपक्ष के ही विधायक बनते रहे हैं, तो इसलिए क्योंकि वहाँ का विकास की भी काफ़ी गुंजाइश है और काफ़ी समय से विकास के लिए वहाँ जितनी भी योजनाएं थी वो अधर पे लटकी हुई हैं। तो मतदाताओं का एक रुझान रहता है कि जिसमें हम अगर यदि हम विपक्ष का यहाँ से विधायक बनता है तो उतना अधिक लाभ नहीं होगा, कोई स्थिति में अंतर पड़ने वाला भी नहीं है। ना भारतीय जनता पार्टी की सरकार को खतरा है, ना कांग्रेस सत्ता में आने वाली है। तो कुल मिला के ये देखा जाएगा कि वो सत्ता में भागीदारी चाहते हैं, मतदाताओं का ये रुझान रहेगा। लेकिन कुलदीप बिश्नोई के भरोसे उनको निश्चित रूप से कुलदीप बिश्नोई से जो आशाएं अपेक्षाएं थी उनसे उनको निराशा मिली है।
तो आदमपुर उपचुनाव में स्थिति बड़ी विचित्र है और जो कैंडिडेट है ज्यादातर उनमें वो है जो दल बदल करके दूसरे दलों से अब जनता से समर्थन की उम्मीद करेंगे, वोट मांगेंगे। बात यह भी है कि आगाज तो हो चुका है, अंजाम पर अब सभी की नजरें रहेंगी। कैमरामैन राजेश कुमार के साथ देवेंद्र कथूरिया, टोटल न्यूज, पानीपत ब्यूरो।